इस वीडियो में हम बात करेंगे हज़ार्ड्स और DISASTER के बीच के बेसिक DIFFERENCE की। सबसे पहले बात की जाए हज़ार्ड्स की, तो कोई भी इवेंट और फिनोमिना, चाहे वो नेचुरली अकरिंग फिनोमिना हो जैसे कि earthquake, volcanic eruption, tsunami, cyclone, landslide etcetera, या फिर ह्यूमन इंड्यूस्ड इवेंट हो जैसे कि road accident, terrorism, war etcetera, जिसमें कि पोटेंशियल रहता है ह्यूमन लाइफ को, ह्यूमन प्रॉपर्टी को और एनवायरनमेंट को नुकसान करने का, उन सभी इवेंट्स और फिनोमिना को हज़ार्ड्स की कैटेगरी में रखा जाता है। वहीं अगर बात की जाए DISASTER की, तो यही नेचुरली अकरिंग और ह्यूमन इंड्यूस्ड हज़ार्डस इवेंट और फिनोमिना को DISASTER कहा जाएगा जब इनका loss making potential loss making reality में बदल जाए, यानी कि वही HAZARD DISASTER बन जाएगा जब वो लॉस करेगा, ह्यूमन लाइफ को नुकसान पहुंचाएगा, ह्यूमन प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाएगा या फिर एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाएगा। तो यहाँ से हम कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि कोई भी इवेंट और फिनोमिना को HAZARD या फिर DISASTER इस बात पर निर्भर करेगा कि उससे नुकसान हुआ या फिर नहीं। यदि उससे नुकसान नहीं हो रहा है तो वो इवेंट सिर्फ HAZARD कहलाएगी, लेकिन यदि उस इवेंट का रिजल्ट किसी भी तरह के नुकसान के रूप में है तो वह DISASTER कहलाएगी। चलिए अब हम इसे एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं। अर्थक्वेक जो कि एक नेचुरली अकरिंग इवेंट है, नेचुरली अकरिंग फिनोमिना है, और वही अर्थक्वेक अगर एक ऐसी जगह पे आता है जहाँ पर कोई भी सेटलमेंट नहीं है, इसलिए कोई भी सेटलमेंट ना होने की वजह से वहाँ पे किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं होगा, तो इस सिचुएशन में ये इवेंट HAZARD कही जाएगी। यहाँ पर अर्थक्वेक सिर्फ एक HAZARD है, लेकिन यही अर्थक्वेक अगर किसी ऐसी जगह पर आता है जहाँ पर एक लार्ज सेटलमेंट है और उसके आने की वजह से वहाँ पे बहुत ज़्यादा नुकसान होता है ह्यूमन लाइफ का, ह्यूमन प्रॉपर्टी का, तो इस सिचुएशन में ये हज़ार्डस इवेंट जो कि अर्थक्वेक है इसे DISASTER कहा जाएगा। I hope ये वीडियो HAZARD और DISASTER के बीच के बेसिक DIFFERENCE को समझने में आपकी हेल्प करेगा।